आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और आप सभी लोगों को आज का अपडेट आपको बता दूं, आज 19 तारीख है, आपको मालूम है। और जैसे कि आप ये हेडिंग को आप पढ़ सकते हैं, सबसे पहले हेडिंग को आप पढ़े कि डीएलएड एंट्रेंस नहीं देने वाले स्टूडेंट का नहीं होगा नामांकन। अब यह जो है 2023 वाले एंट्रेंस के लिए नहीं है, बल्कि यह जो न्यूज़ है 2022 से 24 वाले सेशन के बच्चों के लिए है। जो बच्चे एंट्रेंस नहीं दिए हुए हैं वो भी जो है एडमिशन करवा रहे थे, इनके लिए जो है बोर्ड ने कल भी एक नोटिस जारी किया था, साथ ही साथ आज के ये पेपर कटिंग में भी दिया गया है। अब मैं आपको कारण बता दूं क्या हुआ था। जैसे कि कुछ दिन पहले जो है कुछ न्यूज़ पेपर के द्वारा जो है यह छाप दिया गया था गलती से कि बिना एंट्रेंस दिए हुए भी जो है एडमिशन 2022 से 24 में ले सकते हैं। जिसके बाद क्या था कि बहुत सारे बच्चों ने जो है कॉलेज में जाकर अपना डॉक्यूमेंट वगैरह लेकर स्टार्ट कर दिया कि मुझे एडमिशन लेना है, और वो प्रूफ दिखाने लगे। लेकिन यह जो है ऑफिशियल न्यूज़ नहीं था, वह पेपर के द्वारा जो है गलती छापा गया था। इसीलिए कल बोर्ड ने भी जो है अपनी तरफ से साफ कह दिया है कि जो बच्चे एंट्रेंस दिए थे उन्हीं का जो है Spot Admission में नामांकन लिया जाएगा। जैसे कि आपको मालूम है कि फर्स्ट Spot Admission समाप्त हो गई, सेकंड का जो है डेट हो चुका है और अप्लाई हो रहे हैं। आज भी जो है अंतिम दिन है अप्लाई करने वाले के लिए, जो बच्चे एंट्रेंस दिए हैं उनके लिए। बाकी जो उनका नहीं हुआ है वो भी अपना फॉर्म वॉर्म जमा कर जमा कर सकते हैं जहाँ भी कॉलेज है। रही बात एक और कि अभी तक जो है लिस्ट नहीं आया है कॉलेज का, तो वो एक गड़बड़ी है, क्योंकि अभी तक जो है साइट पर लिस्ट नहीं आया है। बाकी आपके सब कुछ तो मालूम ही है। तो इसीलिए जो है आज के पेपर में देख सकते हैं कि एंट्रेंस नहीं देने वाले स्टूडेंट का नहीं होगा नामांकन। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रवेश परीक्षा में शामिल नहीं होने वाले स्टूडेंट का चयन डीएलएड नामांकन के लिए होने वाले दूसरे Spot Admission की प्रक्रिया में नहीं होगा। इसको लेकर बिहार सरकार परीक्षा समिति की ओर से निर्देश जारी किया गया है। कहा गया है कि समिति की ओर से 14 से लेकर 29 सितंबर तक आयोजित प्रवेश परीक्षा में शामिल नहीं होने वाले और मतलब शामिल नहीं होने वाले उनको इसमें मौका नहीं दिया जाएगा। उल्लेखित है कि Bihar board की ओर से डीएलएड की सीट की खाली रहने के दूसरा राउंड की Spot Admission प्रक्रिया चल रही है। कुछ कुछ समय पहले ही जो है एक नोटिस आ गया था, फ्रॉड नोटिस था, गलत नोटिस था, जिसमें कहा गया था कि वैसे बच्चे जो कि एंट्रेंस नहीं दिए हैं वो भी Spot Admission में भाग ले सकते हैं, लेकिन वो गलत था। बिना एंट्रेंस दिए आप Spot Admission में भाग नहीं ले सकते हैं। समझ गए मेरी बात को? तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। जो बच्चे Spot Admission में एडमिशन लेना चाहते हैं वह सारी बातों को समझ ले। अभी जो है सीट का जो है संख्या वाला नहीं आया है कि किस कॉलेज में कितना सीट है, तो आप लोग जहां भी रहते हैं वहां के नज़दीकी कॉलेज में जाए और पता करें कि वहां पर क्या कितना सीट है। समझ गए? आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।